तो देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा Pepsi ka freeze जो कि बहुत ही शानदार है। यहाँ पे जैसा आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी लग रही है, ये नई है, देखिए थोड़ा सा अट्रैक्टिव है। उसके साथ एक
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यकीन है कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, Dukaanwala YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि Pepsi के द्वारा refrigerator या फिर फ्रिज आपको कैसे मिलती है, क्या कुछ इसकी प्रोसेस है, क्या कुछ आपको करना पड़ेगा जो कंपनी के द्वारा आपको फ्री फ्रिज या फिर refrigerator आसानी से मिल सके। तो दोस्तों, कंपनी की एक क्राइटेरिया होती है दोस्तों, जैसे Pepsi एक ऑल ओवर इंडिया चलने वाली ऑल ओवर इंडिया चलने वाली एक कंपनी है कोल्ड ड्रिंक की, जो जो एज अ एडवर्टीज़मेंट वो कस्टमर्स को, यानी कि उनके कस्टमर जो होते हैं वो वो तो बाय the chain चलते हैं ना, पहले वो कंपनी, फिर डिस्ट्रीब्यूटर, फिर एजेंसी, और एजेंसी के बाद जो रिटेलर होते हैं, जैसे हम आप हो गए किराना स्टोर वाले, तो उनसे वो कांटेक्ट करते हैं। तो उनको उस प्रोसेस में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन को उनको फॉलो करना पड़ता है। आपको एजेंसी के द्वारा फ्रिज मिलेगा दोस्तों, अगर मिलेगा भी तो आपको एजेंसी के साथ पूरे साल, एक साल तक आपको ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी, यानी कि बिजनेस करना पड़ेगा उनके साथ। आप एक दिन भी ना आगा नहीं कर सकते, भले वो ठंडी हो, ऑफ सीजन हो, आपको उन्हीं से माल ख़रीदना पड़ेगा, क्योंकि एजेंसी ऑथराइज्ड होती है कंपनी के द्वारा। तो दोस्तों, इसीलिए अगर आप दो तीन महीना ट्रांजैक्शन करते हो एक एजेंसी से तो आपकी गुडविल बनती है, वहाँ पे उसकी आपकी नाम बनती है दोस्तों। तो उसी हिसाब से आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, जैसे बिजली का बिल और लैंड के डॉक्यूमेंट्स या फिर जीएसटी नंबर और आधार कार्ड ऑनर का, प्लस प्लस एक ब्लैंक चेक मिल लेता है कंपनी दस हज़ार का, दस से बीस हज़ार का। क्योंकि दोस्तों मान लीजिए अगर कंपनी के द्वारा लाइबिलिटी है आपके आपके ऊपर, तो वो लाइबिलिटी अगर आप फ्रिज को कुछ हो गया, भले जैसे दुकान बंद हो गया या फिर कुछ हो गया, फ्रिज को किसी ने रख लिया, तो कंपनी के पास तो कुछ तो होना चाहिए जो अगर अगर फ्रिज गया भी उनके हाथ से तो उस चेक को ड्रॉ कर सकते हैं वो और आसानी से अपना नुकसान बचा सकते हैं। इसीलिए कंपनी बेवकूफ़ नहीं है दोस्तों, कंपनी बहुत ही तेज़ है, हम दोनों अब हम हम लोगों से बहुत ही ज़्यादा क्लेवर है। तो इसीलिए इन, इन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, आपको एजेंसी के पास सबमिट करना पड़ेगा और एजेंसी वाले भेजते हैं कंपनी को और कंपनी अप्रूव करती है, उस हिसाब से refrigerator मार्केट में लॉन्च करती है, मार्केट में भेजती है और आपके पास फ्रिज लग जाता है दोस्तों। तो यही यही प्रोसेस है और इसी प्रोसेस को फॉलो करेंगे दोस्तों। Pepsi में अभी आसानी से आपको फ्रिज मिल सकता है। अगर आप चाहोगे जो स्प्राइट या फिर कोका कोला इस सब में फ्रिज लें, जो कि कोका कोला कंपनी की बहुत ही ज़्यादा डिमांड है दोस्तों।
उनका तो प्रोडक्ट भी जल्दी नहीं मिलता रहता है, तो फ्रिज कहाँ से मिलेगा। तो Pepsi में आप ज़्यादा जल्दी आप फ्रिज ले सकते हो। तो यही थी आज की प्रोसेस। अगर मैं दिखाता हूँ आपको वीडियो में जो हम लोगों का फ्रिज आया है रिसेंटली दो हफ्ता हुआ है करीब। उससे पहले ख़राब फ्रिज दे दिया गया था एजेंसी के द्वारा, कहीं से उठाया गया था उस फ्रिज को, क्योंकि वो दुकान बंद हो चुकी थी, तो हम लोगों को चिपका दिया गया। एजेंसी वालों को भी नहीं पता था जी ये ख़राब है, क्योंकि उसमें लाइन तो आ रहा था लेकिन कूलिंग नहीं हो रही थी दोस्तों, कूलिंग का सिस्टम ही उसका गड़बड़ था। तो इसीलिए उसको रिप्लेस करने में एक महीना लगा, बहुत ही मशक्क़त करनी पड़ी, बार बार एजेंसी के पास जाके हल्ला करना पड़ा, इस एरिया के डिस्ट्रीब्यूटर को फ़ोन लगाना पड़ा, बहुत ही सारा प्रोसेस करना पड़ा, फिर फिर जाके हमारे पास फ्रिज आया है। तो चलिए दोस्तों, आज को आपको दर्शन करवाते हैं हमारे फ्रिज का।
तो देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा Pepsi ka freeze जो कि बहुत ही शानदार है। यहाँ पे जैसा आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी लग रही है, ये नई है, देखिए थोड़ा सा अट्रैक्टिव है। उसके साथ एक साल पहले हमको सेवन अप का ये स्टैंड मिला था जिस पे आप समाज आप सजा सकते हो। उससे पहले ये देखिए वो आया था पहले, मतलब ये आया था उसके रिप्लेसमेंट में ही आया था, क्योंकि कम एजेंसी वाले ने मेरे साथ धोखेबाजी की, थोड़ी सी पुराना माल भेज दिया था, मतलब पुराना फ्रिज कहीं से उठाया गया था। दीपक किराना देख सकते हैं जैसा कि वो बोला ठीक ही है, कहीं से उठा लिया गया है, उसका दुकान बंद हो गया था तो वहीं से उठाया गया था। लेकिन ये ख़राब था फ्रिज, सिर्फ लाइन आ रहा था लेकिन कूलिंग नहीं हो रही थी, इसीलिए इसमें एक महीने की टाइम लग गई दोस्तों। देखिए अभी तक रखा ही हुआ है फ्रिज, इसके रिप्लेसमेंट में हमको ये मिला है, आप देख सकते हैं। इधर आइए, इधर दिखाते हैं। ये बीस हज़ार का हमने ख़रीदा है सिर्फ एजेंसी से, डिस्काउंट में मिला है भले ही। देखिए ये पर्सनल हो गया हम लोगों का, इसको करीब छः सात महीने हो गए। माल तो भरा पड़ा है जैसे तैसे, लेकिन बहुत ही अच्छी है। तो देख लिया आपने हमारा फ्रिज।